कितने पंथों में बटा है मुसलिम समाज इसलाम के सभी अन्याई खुद को मुसलमान कहते हैं लेकिन इसलामी कानून यानी फिकह और इसलामी कितिहास की अपनी अपनी समझ के आधार पर मुसलमान कई पंथों में बटे हैं बड़े पैमाने पर या संप्रदाई के आधार पर देखा जाए तो मुसल्मानों को दो हिस्सों सुन्नी और शिया में बाटा जा सकता है। हालांकि शिया और सुन्नी भी कई फिरकों या पंथों में बटे हुए हैं। बात अगर शिया सुन्नी की करें तो दोनों ही इस बात पर सहमत हैं कि अल्ला एक है। मुहम्मद साहब उनके दूत हैं और कुरान आस्मानी किताब यानि अल्ला की भेजी हुई किताब है। लेकिन दोनों सबुदाय में विश्वासों और पैगंबर मुहम्मद की मौत के बाद उनके उत्तरा अधिकारी के मुद्दे पर गंभीर मतभेद हैं। इन दोनों के इसलामिक कानून भी अलग-अलग हैं। सुन्नी या सुन्नत का मतलब उस तोर तरीके को अपनाना हैं जिस पर पैगंबर मुहम्मद ने खुद अमल किया हूँ और इसी हिसाब से वो सुन्नी कहलाते हैं। ये पांच सो सत्तर से छेसो बटीस ईस्वी का दौर था। एक अनुमान के बुताबिक दुनिया के लगभग असी से पिचासी प्रतिशत मुसल्मान सुन्नी हैं जबकि 15 से 20 प्रतिशत के बीच शिया हैं। सुन्नी मुसल्मानों का मालना है कि पेगंबर मुछमच के बाद उनके ससूर हज़रत अभू बकर 632 से लेकर 634 ईस्वी तक मुसल्मानों के नए नेता bent जिनहीं खलीफा कहा गया। इस तरहे अबुबकर के बाद हजरत अमर 634 से 644 इस्वी, हजरत उस्मान 644 से 656 इस्वी और हजरत अली 656 से 661 इस्वी मुसल्मानों के नेता बने। इन चारों को खुल्फा राशिदीन यानी सही दिशा में चलने वाला कहा जाता है। इसके बाद से जो लोग आए वो राजनेतिक रूप से तो मुसल्मानों के नेता कहलाए लेकिन धार्मिक एथवार में उनकी एहमियत कोई खास नहीं थी। जहां तक इसलामिक कानून की व्याख्या का सवाल है सुन्नी मुसल्मान मुख्य रूप से चार समूहों में बटे हैं। हालांकि पांचवा समूह भी है जो इन चारों से खुद को अलग कहता है। इन पांचों के विश्वास और आस्था में भी बहुत अंतर नहीं हैं लेकिन इनका मानना है कि उनकी इमाम और धार्मिक नेता ने इसलाम की सही व्याख्या की है। दरसल सुन्नी इसलाम में इसलामी कानून के चार प्रमुख स्कूल हैं। आठवी और नौवी सदी में लगभग 150 साल के अंदर चार प्रमुख धार्मिक नेता पैदा हुए। उन्होंने इसलामी कानून की व्याख्या की और फिर आगे चल कर उनके मानने वाले उस फिर्के के समर्थक बन गए। ये चार इमाम थे इमाम अबुख हली तक और इमाम मलक 711 सेeh 955 इस वी तक। इमाम अबुख हनीफा के मानने वाले हनवी कह राते हैं। इस विकह या इसलामी कानून के मानने वाले मुसलमान भी दो गूटों में बटे हुए हैं। एक देवबंदी है तो दूसरे अपने आपको बरेलवी कहते हैं। देवबंदी और बरेलवी। दोनों ही नाम उत्रप्रदेश के दो जिलों देवबंद और बरेली के नाम पर हैं। जबकि आला हजरत एहमद रजाखां बरेलवी का संबंद बरेली से था। मौलाना अब्दुलरशीद गंगोही और मौलाना खासिम ननोत्वी ने 1867 में देवबंद मदरसे की बुनियात रखी थी। देवबंदी विचारधारा को परवान चड़ाने में मौलाना अब्दुलर देवबंदी और बरेलवी विचारधारा के मानने वालों का दावा है कि खुरान और हदीथ ही उनकी शरीयत का मौल स्रोत है लेकिन इस पर अमल करने के लिए इमाम का अनुसरन करना जरूरी है इसलिए शरीयत के तमाम कानून इमाम अबु हनीफा के फिकह के अनुसार है वह कुछ जादा फर्क नहीं लेकिन कुछ चीजों में मतभेद हैं जैसे बरेलवी इस बात को मानते हैं कि पैगंबर मुहंबत सब कुछ जानते हैं जो दिखता है वो भी और जो नहीं दिखता वो भी वो हर जगे मौजूद हैं और सब कुछ देख रही हैं वहीं देवबंदी इसमे विश्वास नहीं रखते देवबंदी अल्ला के बाद नबी को दूसरे स्थान पर रखते हैं लेकिन उन्हें इनसान नहीं मानते बरेलवी सूफी इसलाम के अनुयाई हैं और उनके यहां सूफी मजारों को काफी महत्व प्राप्त है जब की देवबंदियों के पास इन मजारों की बहुत एहमियत नहीं है बलकि वो इसका विरोध करते हैं मालिकी इमाम अबू हनीवा के बाद सुन्यों के दूसरे इमाम इमाम मालिक हैं जिनके मानने वाले एशिया में कम हैं उनकी एक महत्वपून किताब इमाम मोत्ता के नाम से प्रसिद है उनके अनुयाई उनके बताई नियमों को ही मानते हैं ये समुदाए आम तोर पर मध्यपूर्व एशिया और उत्तरी अफ्रीका में पाए जाते हैं शाफई शाफई इमाम मालिक के शिश्य हैं और सुन्यों के तीसरे प्रमुक इमाम है मुसल्मानों का एक बड़ा तपका उनके बताए रास्तों पर अमल करता है जो जादातर मध्यपूर्व एशिया और अफ्रीकी देशों में रहता है आस्ता के मामले में ये दूसरों से बहुत अलग नहीं है लेकिन इसलामी तोर तरीकों के आधार पर ये हन्फी फिकह से अलग है उनके अनुयाई इस पात में विश्वास रखते हैं कि इमाम का अनुसरन करना जरूरी है हमबली, साथी अरब, कतर, कुवेट, मध्यपूर्व और कई अफ्रीकी देशों में भी मुसल्मान इमाम हमबल की फिकह पर जादा अमल करते हैं और वे अपने को हमबली कहते हैं साथी अरब की सरकारी शरियत इमाम हमबल की धार्मिक कानूनों पर आधारित है उनके अनुयाईयों का कहना है कि उनका बताया हुआ तरीका हदीसों से अधिक करीब है इन चारों इमामों को मानने वाले मुसल्मानों का ये मानना है कि शरीयत का पालन करने के लिए अपने अपने इमाम का अनुसरन करना जरूरी है सल्फी, वहाबी और एहले हदीस सुन्यों में एक समुह ऐसा भी है जो किसी एक खास इमाम के अनुसरन की बात नहीं मानता उनका कहना है कि शरीयत को समझने और उसका सही धंक से पालन करने के लिए सीधे, खुरान और हदीस यानि पैगंबर मुहम्मद के कहे हुए शब्द का अध्ययन करना चाहिए इसी समुदाय को सल्फी और एहले हदीस और वहावी आधी के नाम से जाना जाता है ये सम्परदाय चार इमामों के घ्यान, उनके शोध अध्ययन और उनके साहित्य की कद्र करता है लेकिन उसका कहना है कि इन इमामों में से किसी एक का अनुसरन अनिवार्य नहीं है उनकी जो बाते खुरान और हदीस के अनुसार है उस पर अमल तो सही है लेकिन किसी भी विवादास पद चीज में अन्तिम फैसला, खुरान और हदीस का मानना चाहिए सल्फी समू का कहना है कि वो ऐसे इसलाम का प्रचार चाहता है जो पैगंबर मुहम्मद के समय में था इस सोच को परवान चड़ाने का सहरा इबन तौमया 1263 से 1328 और मुहम्मद बिन अब्दुलवाब 1703 से 1792 के सर बादा जाता है और अब्दुलवाब के नाम पर ही ये समुदाए वहाबी नाम से भी चाना जाता है मध्यपूर्व के अधिकाश इसलामिक विद्वान उनकी विचारधारा से जादा प्रभावित है इस समुख के बारे में एक बात बड़ी मशूर है कि ये संप्रदाइक तोर पर बेहत कटरपन्थी और धार्मेक मामलों में बहत कटर है सौधी अरब के मौझूदा शासक इसी विचारधारा को मानते हैं अलकाइदा प्रमुक उसामा बिन लादेन भी सल्फी विचारधारा के समर्थक थे सुन्नी बोहरा गुजरात, महराष्ट और पाकिस्तान के सिंध प्रांथ में मुसल्मानों के कारुबारी समुदाए के एक समूँ को बोहरा के नाम से जाना जाता है बोहरा शिया और सुन्नी दोनों होते हैं सुन्नी बोहरा हन्सी の समूदाए के करीब है हन्सी इसलामिक कानून का पालन करने वाले मुसल्मानों का एक समूदाए अपने आपको ऐहमस्ताइ कहता है इस समूदाए की स्थापना भारतीय पंचाब के कादियान में मिर्जभुलाम अहमद ने की थी इस पंध के अनुयाईयों का मानना है कि मिर्जा गुलाम एहमद खुद नभी का ही एक अफ़तार थे उनके मिताबिक वे खुद कोई नई शरीयत नहीं लाए बलकि पेगंबर मुहमद की शरीयत का ही पालन कर रही हैं लेकिन वे नभी का दर्जा रखते हैं मुहमद साब के बाद अल्ला की तरफ से दुनिया में भेचे गए दूतों का सिलसला खत्म हो गया है लेकिन एहमदियों का मानना है कि मिर्जा गुलाम एहमद ऐसे धर्मस उधारक थे जो नभी का दर्जा रखते हैं बस इसी बात पर मतभेद इतने गंभीर है कि मुसल्मानों का एक बड़ा वर्ग एहमदियों को मुसल्मान ही नहीं मानता हलांकि भारत पाकिस्तान और ब्रिटेन में एहमदियों की अच्छी खासी संख्या है पाकिस्तान में तो आधिकारिक तोर पर एहमदियों को इसलाम से खारिच कर दिया गया है शिया, शिया मुसल्मानों की धार मिकास था और इसलामी खानून सुन्नियों से काफी अलग है वो पेगंबर मुहमद के बाद खलीफा नहीं बलकि इमाम निउक्ट की हैं शिया मुसल्मान मुहमद के बाद बने तीन खलीफा को अपना नेता नहीं मानते बलकि उन्हें गासिब कहते हैं गासिब अर्भी का शब्द है जिसका अर्थ हडपने वाला होता है उनका विश्वास है कि जिस तरह अल्लाह ने मुहम्मद साहक को अपना पैगंबर बना कर भीजा था उसी तरह से उनके दामाद अली को भी अल्लाह ने ही इमाम या नभी नियुक्त किया था और फिर इस तरह से उनही की संतानों से इमाम होते रहे आगे चलकर शिया भी कई हिस्सों में बढ़ गए इसना अश्री सुन्यों की तरह शियाओं में भी कई संप्रदाएं हैं लेकिन सबसे बड़ा समू हो इसना अश्री यानि बारह इमामों को मानने वाला समू है दुनिया के लगभग 75 प्रतिशत शिया इसी समूदाए से संबंध रखते हैं इसना अश्री समूदाए का कल्मा सुन्यों के कल्मे से भी अलग है उनके पहले इमाम हजरत अली हैं और अंतिम यानि बारवें इमाम जमाना यानि इमाम महदी हैं वो अल्ला, कुरान और हदीस को मानते हैं लेकिन केवल उन्ही हदीसों को सही मानते हैं जो उनके इमामों के माध्यम से आए हैं कुरान के बाद अली के उबदेश पर आधारित किताब नहजुल बलागा और अलकाफी भी उनकी महत्वपून धार्मिक पुस्तके हैं ये संप्रदाय इसलामिक धार्मिक कानूनों के मताबिक जाफरिया में विश्वास रखता है इरान, इराक, भारत और पाकिस्तान सहित दुनिया के अधिकांश देशों में इसना अश्री शिया समुदाय का दबदबा है जैदिया शियाओं का दूसरा बड़ा साम्रदायिक समुध जैदिया है जो बारहा के बचाए के वल पांच इमामों में ही विश्वास रखता है इसके चार पहले इमाम तो इसना अश्री शियाओं के ही हैं लेकिन पांचवे और अन्तिम इमाम हुसेन हज़रत अली के बेटे के पोते जैदिया के जैदिया कहलाती है उनके इसलामिक कानून जैदिया बिन अली की एक किताब मजमौल फिकह से लिए गए हैं मध्यपूर्व के यमन में रहने वाले होसी जैदिया समुदाय के मुसल्मान हैं इसमाईली शियाओं का ये समुदाय के वल साथ इमामों को मानता है और उनके अंतिम इमाम मुहम्मद बिन इसमाईल है और इसी वजह से उन्हें इसमाईली कहा जाता है इसना अश्री शियाओं से इनका विवाद इस बात पर हुआ कि इमाम जाफर सादिक के बाद उनके बड़े बेटे इसमाईल बिन जाफर इमाम होंगे या फिर दूसरे बेटे इसना अश्री समूह ने उनके दूसरे बेटे मुसा काजिम को इमाम माना और यहीं से दो समूह बन गए इस तरह इसमाईलियों ने अपना साथवा इमाम इसमाईल बिन जाफर को माना उनके फिकह और कुछ मानिताएं भी इसना अश्री शियाओं से कुछ अलग है दाउदी बोहरा बोहरा का एक समूदाए जो दाउदी बोहरा कहलाता है इसमाईली शिया फिकह को मानता है और इसी विश्वास पर कायम है अंतर यह है कि दाउदी बोहरा 21 इमामों को मानते हैं उनके अंतिम इमाम इमाम तैयब अब्दुल खासिन थे जिसके बाद आध्यात में गुरुओं की परंपरा है इन्हें डाई कहा जाता है और इस तुलना में बावनवे डाई सेदना बुरहानुद्दीन रब्बानी थे 2014 में रब्बानी के रिधन के बाद उनके दो बेटों में उत्राधिकार का जगड़ा हो गया और अब मामला अदालत में हैं बोहरा भारत के पश्चिमिक शेत्र खासकर गुजरात और महराश्टर में पाये जाते हैं जबकि पाकिस्तान और यमन में भी ये मौजूद हैं ये इसमाईली शिया के धार्मिक कानून का पालन करते हैं लेकिन एक बड़ी संख्या में खोजा इसना अश्री शियाओं की भी है लेकिन कुछ खोजे सुननी इसलाम को भी मानते हैं इस समुदाय का बड़ा वर्ग गुचरात और महराश्टर में पाया जाता है पूर्वी अफ इस समुदाय का मानना है कि अली वास्तव में भगवान के अवतार के रूप में दुनिया में आये थे उनकी फिकह इसना अश्री में है लेकिन विश्वासों में मत्भेध है नुसेरी पुनरजनम में भी विश्वास रखते हैं और कुछ इसाईयों की रस में भी उनके धर् हिस्सा है इन सब के अलावा भी इसलाम में कई छोटे छोटे पंथ पाए जाते हैं